आगामी मुहर्रम पर्व को लेकर अररिया थाने में शांति समिति की बैठक डीएम प्रशांत कुमार सीएच की अध्यक्षता में आयोजित की गई। इस बैठक में अररिया एसपी, एसडीओ, एसडीपीओ, नगर परिषद अध्यक्ष सहित दोनों समुदाय के लोग मौजूद रहे। अररिया डीएम प्रशांत कुमार ने संबोधित करते हुए कहा कि कोरोना काल में इस बार मुहर्रम पर ताजिया जुलूस नहीं निकलेगी। जमुई अनुमंडल में एसडीएम के रूप में प्रतिभा रानी ने अपना पदभार ग्रहण किया है। बता दें कि भारतीय प्रशासनिक सेवा के 2018 बैच की अधिकारी प्रतिभा रानी ने 102वें एसडीएम के रूप में पदभार ग्रहण कर हरकत में नजर आई। इस दौरान उन्होंने जमुई के चौक चौराहे पर बिना मास्क और बिना हेलमेट लगाए चल रहे लोगों से जुर्माना भी वसूला। औरंगाबाद जिले में मुफस्सिल थाना के पुलिस ने मिनी शराब फैक्ट्री का न सिर्फ उद्भेदन किया है, बल्कि शराब बनाने के काम में आने वाले सामान जैसे बोतल की रैपर, ढक्कन, पंचिंग मशीन, एक बाइक और भारी मात्रा में देशी शराब के साथ एक युवक को भी गिरफ्तार किया गया है। वहीं इस पूरे मामले की जानकारी सदर एसडीपीओ अनूप कुमार ने दी है। मुंगेर में डीएम का फर्जी फेसबुक अकाउंट बनाकर हैकर्स लोगों से रुपए की मांग कर रहे थे। मुंगेर के जिलाधिकारी राजेश मीणा को इस बात की जानकारी उनके दोस्तों ने फोन पर दी, जिसके बाद डीएम ने न केवल फर्जी अकाउंट को बंद करवाया, बल्कि अपनी आईडी पर लोगों से इस फर्जी मैसेज से बचने की अपील भी की। सहरसा सदर थाने में सदर अनुमंडल पदाधिकारी शंभूनाथ झा और सदर अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी प्रभाकर तिवारी के नेतृत्व में मुहर्रम पर्व को लेकर शांति समिति की बैठक आयोजित की गई, जिसमें जिले के कई जनप्रतिनिधि शामिल हुए। वहीं अनुमंडल पदाधिकारी शंभूनाथ झा ने बताया कि मुहर्रम को लेकर जुलूस नहीं निकाला जाएगा और समाज में अगर कोई भी सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश करेगा तो उस पर कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। कभी बाढ़ तो कभी सुखाड़ से त्रस्त किसानों ने केसीसी लोन माफ कराने के लिए किसान मजदूर संगठन द्वारा मोतिहारी के पताही प्रखंड मुख्यालय से पदयात्रा निकाली गई। किसान मजदूर संगठन के संस्थापक सतीश कुमार ने बताया कि किसान से जुड़े मुद्दों को लेकर पदयात्रा प्रखंड मुख्यालय से पटना मुख्यमंत्री आवास तक पहुंच किसान से जुड़े मुद्दे एवं केसीसी लोन माफ करने की आग्रह की जाएगी। कुर्था प्रखंड क्षेत्र के पंच तीर्थ धाम स्थित पुनपुन नदी में डूबे युवक का शव काफी खोजबीन के बाद धमौल गांव के समीप नदी में मिली। वहीं इस बाबत एसडीआरएफ के इंस्पेक्टर शैलेंद्र प्रसाद ने बताया कि कुर्था अंचलाधिकारी द्वारा की गई मेल पर उन लोगों ने सात टीम के साथ काफी खोजबीन के बाद उस मृत युवक का शव बरामद किया। अररिया के जोकीहाट प्रखंड क्षेत्र अंतर्गत उदाहाट में बना लोहे का पुल अचानक से टूटकर नदी में समा गया, जिसमें कई लोगों के डूबने का अनुमान भी लगाया जा रहा है। बता दें कि पुल के ध्वस्त होते ही तमाम लोग बकरा नदी के तेज धार में बह गए। कुछ लोग खुद तैरकर पानी से बाहर निकले, बाकी लोगों की स्थानीय गोताखोरों ने काफी खोजबीन की, लेकिन अब तक डूबे हुए लोगों का कुछ भी पता नहीं चल सका है।
फारबिसगंज पुलिस ने चोरी के 9 मोटरसाइकिल के साथ 5 चोरों को हिरासत में लिया है। इस बाबत आदर्श थाना फारबिसगंज में डीएसपी मनोज कुमार ने एक प्रेस वार्ता कर इस मामले की जानकारी देते हुए बताया कि विभिन्न जगहों पर छापेमारी कर फुलवरिया हाट से गायब मोटरसाइकिल सहित 8 अन्य मोटरसाइकिल बरामद किए गए हैं। बात करें गया की तो स्थानीय प्रखंड के पंचायत समिति सदस्यों द्वारा प्रखंड प्रमुख चंदिया देवी एवं उप प्रमुख इंद्रदेव यादव की मनमानी सहित विकास एवं कल्याणकारी योजनाओं में सदस्यों को अनदेखी किए जाने के खिलाफ पंचायत समिति सदस्यों द्वारा लाए गए अविश्वास प्रस्ताव के पश्चात उप प्रमुख अपनी कुर्सी बचाने में विफल रहे। प्रखंड मुख्यालय स्थित मनरेगा भवन में संपन्न मतदान में प्रमुख चंदिया देवी के पक्ष में 6 और विपक्ष में 10 मत पड़े। नवगछिया अनुमंडल के इस्माइलपुर बिंदटोली बांध के स्पर संख्या 9 के डाउन स्ट्रीम में लगभग 20 मीटर के दायरे में कटाव शुरू हो गया है। गंगा नदी के कटाव आरंभ होने से तटवर्ती इलाके के लोगों में दहशत का माहौल भी उत्पन्न हो गया है। वहीं कटाव की सूचना मिलते ही अभियंताओं की टीम ने कटाव की भयावहता को देखते हुए तत्काल वहां पर कटाव निरोधी कार्य आरंभ कर दिया, लेकिन स्थानीय ग्रामीणों ने कार्य की गुणवत्ता पर सवाल खड़े किए हैं। मुजफ्फरपुर में नगर विकास एवं आवास मंत्री सुरेश कुमार शर्मा के द्वारा मुख्यमंत्री नली गली योजना के उद्घाटन के साथ ही मुजफ्फरपुर की गलियां भी स्मार्ट सिटी की ओर अपना कदम बढ़ा चुकी हैं। वहीं उद्घाटन कार्यक्रम को संबोधित करते हुए नगर विकास एवं आवास मंत्री सुरेश कुमार शर्मा ने कहा कि मुजफ्फरपुर उनका परिवार है और इस परिवार का विकास करना उनका कर्तव्य है। महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई है। रोजगार की गारंटी हो या ना हो, लेकिन भ्रष्टाचार की पूरी गारंटी है। ताजा मामला सहरसा जिले के सलखुआ प्रखंड के चानन पंचायत के वार्ड संख्या 3 का है, जहां खजूरदेवा शिव मंदिर प्रांगण में मनरेगा योजना के तहत आठ लाख छियानवे हजार रुपए की लागत से मिट्टी भराई कार्य किया जाना था, लेकिन योजना कार्य अवधि समाप्त हो जाने के बाद भी मंदिर प्रांगण में मिट्टी भराई कार्य संवेदक के द्वारा नहीं किया गया। वहीं मिट्टी भराई कार्य किए बिना ही योजना पूर्ण किए जाने का बोर्ड भी लगा दिया गया और मिट्टी भराई के नाम पर लाखों रुपए गोलमाल कर दिए गए। सूबे की ध्वस्त शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने की सीएम नीतीश कुमार की हर कोशिश को बिहार की शिक्षा माफिया ने बेपटरी करने की कवायद को परवान चढ़ा दिया है। खासकर पटना जिले में तो शिक्षा विभाग को कामधेनु बना दिया गया है। ऐसा ही एक मामला मोकामा के रामकृष्ण रुद्रावती हाई स्कूल से प्रकाश में आया है। इस स्कूल में विद्यालय प्रबंधन ही मैट्रिक और इंटर के छात्रों से रजिस्ट्रेशन के नाम पर मोटी रकम की उगाही कर रहे हैं। छात्रों की शिकायत है कि निर्धारित राशि से दोगुनी रकम की अवैध वसूली बेखौफ की जा रही है। हालांकि प्रधान शिक्षिका ने छात्रों की इस शिकायत को सिरे से खारिज कर दिया है, मगर छात्रों से हो रही नाजायज वसूली से इलाके के अभिभावकों में भारी आक्रोश है।
पुनपुन प्रखंड के पैमार पंचायत समिति सदस्य रीना कुमारी के अनुशंसा पर पैमार के वार्ड नंबर एक महादलित टोले में विभिन्न योजनाओं का शिलान्यास किया गया। वहीं इस मौके पर मुख्य अतिथि उप प्रमुख अखिलेश कुमार, पूर्व मुखिया राजकिशोर सिंह सहित सैकड़ों ग्रामीण मौजूद रहे। आगामी बिहार विधानसभा चुनाव 2020 को लेकर टाउन हॉल अररिया में जिला स्तरीय प्रशिक्षण कार्यक्रम की शुरुआत जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह जिला पदाधिकारी प्रशांत कुमार सीएच के द्वारा की गई। प्रशिक्षण कार्यक्रम को संबोधित करते हुए जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह जिलाधिकारी ने कहा कि कोविड 19 महामारी संक्रमण को देखते हुए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जारी गाइडलाइंस के अनुसार कार्य करना सुनिश्चित करेंगे। किसी भी चुनाव में सेक्टर पदाधिकारी की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। आगामी विधानसभा चुनाव की तैयारी को लेकर राष्ट्रीय जनता दल के जमालपुर विधानसभा नेता धीरेन्द्र मंडल ने अपने समर्थकों के साथ जमालपुर प्रखंड क्षेत्र के विभिन्न गांवों का दौरा किया। उन्होंने महिला और पुरुष मतदाताओं से मुलाकात की और उनकी समस्याओं से अवगत हुए। उन्होंने मतदाताओं से आह्वान करते हुए कहा कि जमालपुर विधानसभा क्षेत्र ही नहीं, समूचे बिहार की जनता पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के प्रति आशा कर रही है। मौसम ने करवट बदली तो मसौढ़ी और आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों में जमकर बारिश हुई और किसानों के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। लेकिन मसौढ़ी में भारी बारिश होने से सड़क, खासकर स्टेशन रोड, झील में तब्दील हो गई। यहां तक कि भारी बारिश होने की वजह से कई दुकानों में पानी प्रवेश करने से संपत्ति का भी नुकसान हुआ है।